Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे सोहेब चौधरी को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील दबंग Nazia khan जी। और ये वीडियो इतनी जबरदस्त है कि शांति दूत तो इसे सुन नहीं पाएंगे। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी चैनल पर डाल चुके हैं, अगर आपने वो मिस कर दिया तो आप जाके वो भी जरूर देखें। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।
मैं पूछना चाहती हूं कि कमलेश तिवारी की हत्या जिन पांच मुसलमानों ने गला रेत करके बड़े ही दर्दनाक तरीके से किया, उन उन पांच आतंकी मर्डरर मुसलमान को बचाने के लिए जमायतुल उलमा हिंद ने अपनी तिजोरी और अपनी ताकत क्यों लगाने की कोशिश की? मैं पूछना चाहती हूं कि मेरे भारत के पार्लियामेंट पर अफजल गुरु ही क्यों हमला करता है? मैं पूछना चाहती हूं कि आफ्ताब ही क्यों श्रद्धा की बोटियां करता है? मैं पूछना चाहती हूं कि जिस एपीजे अब्दुल कलाम को भारत का हिंदू मिसाइल मैन कहकर अपने सर मत्थे बिठाता है, उसी एपीजे अब्दुल कलाम के जनाजे की नमाज में चंद मुसलमान क्यों खड़े थे? और उसी वक्त उसी लम्हे याकूब मेमन के जनाजे की नमाज में, एक आतंकी के जनाजे की नमाज में ठेलम ठेल और मुसलमानों के नमाज, मुसलमानों का सैलाब क्यों आप आन पड़ा था? मैं पूछना चाहती हूं तमाम मुसलमानों से कि उसामा बिन लादेन के मरने के बाद अब्दुल्ला और मुफ्ती के होते हुए भी कश्मीर में उसामा बिन लादेन जैसे आतंकी के जनाजे की नमाज क्यों पढ़ाई गई? मैं पूछना चाहती हूं कि रोहिंग्या मुसलमानों को बसाने के लिए फरहाद हकीम बंगाल में और अमानतुल्लाह दिल्ली में ऐसे राइट कराने के लिए क्यों उतावले हो जाते हैं? मैं पूछना चाहती हूं कि मदर टेरेसा को, जिसको मैं भी सम्मान करती हूं, उनको इंदिरा गांधी जी ने इतनी ज्यादा छूट क्यों दी थी कि वो क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड कर रही थी और वो हिंदुओं को क्रिश्चियन में कन्वर्ट करा रही थी? ये वही मदर टेरेसा है जिन्होंने अस्पताल खुलवाए थे कांग्रेस की सरकार से पैसे डोनेशन ले लेकर के और बड़े-बड़े उद्योगपति से डोनेशन लेकर के, पर वो जब खुद बीमार हुई तो वो विदेश चली गई अपने अपने इलाज के लिए। क्यों? मैं पूछना चाहती हूं कि बांग्लादेश के 22% हिंदुओं का कन्वर्शन क्यों कराया गया? मैं पूछना चाहती हूं कि अफगान के 2 लाख सिखों का और, और हिंदुओं का कन्वर्शन क्यों कराया गया? मैं पूछना चाहती हूं कि 23.7% हिंदू सिखों का कन्वर्शन पाकिस्तान में क्यों कराया गया? मैं पूछना चाहती हूं और बहुत खुले अल्फाज में पूछना चाहती हूं कि आसिफा और बिल्किस पर छाती पीटने वाले मुसलमान, क्या श्रद्धा हमारी बेटी नहीं थी?
वो भी तो थी। लाखों लव जिहाद के मामले आए, लाखों बेटियों की इज्जत तार तार हुई, और अभी हालिया में संदेश खाली में दस हजार से ऊपर हिंदू माँ बहनों की इज्जत को तार तार किया गया। इसके बारे में कौन बात करेगा? शेख शाहजहां ने वस्त्र उतारे और उन उन महिलाओं के कपड़े उतारे शेख शाहजहां ने जिन महिलाओं के माथे पर सिंदूर था, पैर में आलता था, उनका ही कपड़ा उतारा गया। मैं पूछना चाहती हूं कि अब्दुल्ला परिवार और मुफ्ती परिवार के होते हुए भी यासीन मलिक और लश्कर तैयबा ने कश्मीर से कश्मीरी पंडितों को कैसे उखाड़ कर फेंक दिया, कैसे उनको बर्बाद कर दिया, कैसे खत्म कर दिया और कैसे उनकी बहू बेटियों के साथ बलात्कार किया, उनके कपड़े उतारे। मैं पूछना चाहती हूं कि आखिर नाजिया इलाही खान सनातनियों के भीड़ में सुरक्षित क्यों है, लेकिन श्रद्धा मुसलमान के भीड़ में सुरक्षित क्यों नहीं है? मैं पूछना चाहती हूं कि 1.2 बिलियन हिंदू, हम हम 14 परसेंट भारत के मुसलमानों की नजर में नॉन बिलीवर कैसे हो गए? Five five thirty five million Sikh को हम नॉन बिलीवर कैसे बोल सकते हैं? तीस मिलियन बुद्धिस्ट को हम कैसे नॉन बिलीवर बोल सकते हैं? हम अपने आप को, हम मुसलमान अपने आप को इस अथॉरिटी की पोजीशन में क्यों डालते हैं कि हम किसी के धर्म को ये कहें कि तेरा धर्म तो है ही नहीं, सिर्फ मेरा ही धर्म है? हम कैसे कह सकते हैं? मैं पूछना चाहती हूं कि बच्चे बच्चे के दिमाग में ये बात डाली गई कि गांधी गांधी जी का की हत्या जो है वो गोडसे ने की। बच्चा बच्चा जानता है। आप कहीं भी पूरी दुनिया में कहीं भी जाइएगा, बच्चे बच्चे के दिमाग में ये डाला गया। लेकिन मैं पूछना चाहती हूँ कि वजीर खान कौन था, मैं पूछना चाहती हूँ बहादुर शाह जफर कौन था, और क्यों गुरु गोविंद सिंह जी के पूरे खानदान को खत्म कर दिया, कभी आग में जलाकर, कभी तेल में छान कर, कभी तवे पे पका करके, कभी छाती चीर कर कलेजा निकाल कर। क्यों क्यों? इस बारे में कोई बात नहीं करेगा, इस बारे में कोई बात हो ही नहीं सकती है। वो दर्द, वो चीखें, वो खून की नदियां जो कश्मीरी पंडितों के साथ उनके ही कश्मीर में जो आतंकी नाच हुआ था, जो नंगा नाच हुआ था, वो उसके बारे में कोई बात नहीं करेगा। आज देश में Subsidy लेने वाले सबसे ज्यादा मुसलमान, आज इस देश भारत में भारत के प्रधानमंत्री की योजनाओं का लाभ उठाने वाले सबसे ज्यादा मुसलमान, आज इस देश के खूबसूरत सड़कों को इस्तेमाल करने वाले भी मुसलमान, आज इस देश के को तरक्की याफ्ता देख करके अपने आप में भीतर भीतर खुश होने वाले भी मुसलमान, आज इस देश में जितने भी एडुकेशन पर वर्क हो रहा है, काम हो रहा है, उस पे अपने बच्चों को अपने बच्चों को, को आगे खड़ा करने वाले भी मुसलमान, दो बच्चे पैदा करने वाले Tax दे रहे हैं, बीस बच्चे पैदा करने वाले Subsidy ले रहे हैं, और मुसलमान फिर भी मोदी जी को गालियां दे रहे हैं। क्यों?
जानना तो पड़ेगा ना, समझना तो पड़ेगा ना। भारत बहुत गोल्डन पीरियड में है, भारत की तरक्की को अब कोई नहीं, कोई नहीं रोक सकता है। आने वाले दस साल में शोएब, आप यकीन मानिए मेरी, मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कह रही हूं कि भारत से जुड़ने के लिए लोग घुटने पर खड़े हो जाएंगे, देश घुटना टेकेगा, अलग-अलग देश, कि हमें भारत के साथ अच्छे संपर्क रखने ही पड़ेंगे। आपने मालदीव का नाम लिया, आपने यूएस के शटअप कॉल के बारे में कहा, आपने कनाडा के बारे में नहीं कहा कि आज तक मुंह छुपाते फिर रहा है। और मेरे James Bond doctor S Jaishankar ji आज भी कहते हैं दिखा प्रूफ, चल दिखा प्रूफ, और सामने पूरी दुनिया के सामने बैठकर बात करते हैं। तेरी पुलिस निज्जर को नहीं बचा सकी, तेरा सिक्योरिटी निज्जर को नहीं बचा सका, तो इसमें मेरा क्या? तो हम ऐसे हैं, हम सीना चौड़ा कर करके सामना करते हैं। आज नाजिया इलाही खान जो है ना, पचास पुलिस को लेकर के रोड पर नहीं चलती है, क्योंकि नाजिया को पता है कि वो सच के साथ खड़ी है, इसीलिए उसको छूने से पहले भी मुसलमानों को भी दस बार सोचना पड़ेगा। मैं पूछना चाहती हूँ कि आखिर लारेब हाशमी ही क्यों एक मासूम बस कंडक्टर का गला रेतता है? ये तो पूछना पड़ेगा ना। जिस जिस इस भारत में मुसलमान को उपराष्ट्रपति बनाया गया और ना जाने कितने कितने बड़े बड़े पदों पर हामिद अंसारी साहब को बैठाया गया, फिर भी वो कैमरा के सामने कहते हैं कि भारत में मुसलमान सुरक्षित नहीं है। आप, मैं पश्चिम, कल तक मैं दिल्ली में थी, आज मैं पश्चिम बंगाल में हूँ। रफी अहमद किदवई रोड में एक कॉलेज है, मौलाना आजाद कॉलेज, जहां आज भी जुमा में, जुमा में जमात लगा करके नमाज होती है। और मेरे घर से पंद्रह मिनट के डिस्टेंस पे एक स्कूल है, चार्मिंग स्कूल, जहां जोहर की नमाज, गर्ल्स स्कूल है, जोहर की नमाज जमात खड़ी कर करके होती है। कोई मना नहीं करता है, कोई मना नहीं करता है। लेकिन लेकिन राम मंदिर स्कूल में अगर बच्चियों से बच्चियों को पूजा में खड़ा किया जाता है तो पत्थरबाजी हो जाती है। क्यों? क्यों? आप ईद की नमाज में जमात खड़ी करें और रोड ब्लॉक करें तो आपको पुलिस प्रोटेक्शन मिलता है कि आपके साथ कुछ गलत ना हो जाए। पर पर नूह और मेवात में जब शोभा यात्रा निकलती है तो आप गोलियां चलाते हैं, आप पत्थर चलाते हैं, आप आप हिंदू बहू बेटियों के सिंदूर पोंछते हैं और आप चाहते हैं कि क्रिटिसिज्म तो सिर्फ मुसलमान ही करेगा, बाकी कोई नहीं करेगा। किसी भी धर्म के मानने वाले को नॉन बिलीवर बोलने वाले बो, बोलने से पहले हमें हजार बार सोचना चाहिए, क्योंकि हर किसी की आस्था, हर किसी का विश्वास अपने अपने धर्म के भगवान पर होता है, हरगिज होता है, और आपको ठेस पहुंचाने का कोई हक किसी ने नहीं दिया।
कोई हक नहीं, ऐसा ही है। और मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही बेहतर अंदाज में ना सिर्फ क्लैरिफिकेशन दिया नाज़िया इलाही खान साहिबा ने, बल्कि बहुत से सवालात उठाए हैं। और बहुत से सवालात जहाँ पे उठाए हैं वहां पे मैं एक बात ये भी बताना चाहता हूँ कि ये वही नाज़िया इलाही खान है जिनसे इससे लास्ट प्रोग्राम या उससे एक पिछले प्रोग्राम में जब मुसलमानों के चाइनीज मुस्लिम के हवाले से बात हुई तो ओपनली इन्होंने ये बोला कि भाई मैं उनके साथ खड़ी हूँ। आज अगर कहीं पे उन्हें लगता है कि यहाँ पे ये चीज गलत है तो उन्होंने बोला कि भाई ये चीज गलत है। अब हमारा ये होता है कि हमने एक पॉइंट, एक क्लिप या एक कोई चीज उठा के ये पेंट करना होता है कि ये देखें जी ये हिंदुओं को सपोर्ट कर रही है, कर रहा है और मुस्लिम के अगेंस्ट है। जबकि बहुत सी ऐसी बातें हैं, मैं मैं पर्सनली क्योंकि मेरी बहुत से प्रोग्राम इनके साथ रहते हैं, बहुत से ऐसे प्रोग्राम में इन्होंने प्रॉपर ये बोला है कि भाई हम मुस्लिम के साथ खड़े हैं। एट दी एंड मेरे ख्याल से इंसानियत के साथ खड़े होने का मतलब ये होता है कि चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, जहां पे राइट पे हो उसके साथ खड़े हो, जहां पे गलती पे हो, चाहे मैं ओपनली कहता हूं अगर मुझे कोई हिंदू नजर आएगा जो गलती पे होगा, कोई मुस्लिम नजर आएगा जो गलती पे होगा, मुझे उन दोनों के अगेंस्ट बात करनी चाहिए। और साथ ही साथ जहां पे मुझे ऐसा लगे कि कोई हिंदू है अगर बेहतर कर रहा है तो मुझे अप्रिशिएट करने की जरूरत है, कोई सिख बेहतर कर रहा है तो मुझे अप्रिशिएट करने की, सीखने की जरूरत है। इसी तरीके से कोई मुस्लिम भी बेहतर कर रहा है तो मुझे अप्रिशिएट करने की और उसको उससे वो चीजें सीखने की जरूरत है। ये थी आज की वीडियो। आपको हमारी बातें कैसी लगी? मुझे तो ये डिबेट बहुत ही जबरदस्त लगी। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे Nazia khan जी ने पाकिस्तान से लेके इन मजहब के ठेकेदारों को जम के धोया, जहां पे Nazia khan जी ने बात की लव जिहाद की और सनातनियों के बारे में यह भी कहा कि वो सनातनियों की भीड़ में सुरक्षित महसूस करती हैं। बाकी Nazia khan जी की बात बिल्कुल सही है, हमारे देश में दो बच्चे वाले Tax दे रहे हैं और जिनके 10 से 20 बच्चे हैं वो Subsidy को एंजॉय कर रहे हैं। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।